आइए हम डिस्कस करते हैं Dawood University के पास पेपर्स को एमसीक्यू नंबर वन से लेकर एमसीक्यू नंबर टेन तक।
और आज की video video number one past papers की हम स्टार्ट करने लगे हैं। सबसे पहले आते हैं फर्स्ट एमसीक्यू में। फर्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है वन एटमॉस्फेरिक, ये दाऊद वन का टेस्ट है, यानी कि दाऊद के पास पेपर्स के क्वेश्चन हैं। और इसके अंदर एक सवाल किया गया है कि one atmospheric is equal to, एक एटमॉस्फेरिक जो होता है वो पास्कल में किस चीज़ के बराबर होता है, तो हमें इसके बारे में बताना है। देखें वन एटमॉस्फेरिक 760 टॉर के बराबर होता है, हमें बताना है पास्कल के अंदर। हमारा मेन मकसद है कि उसको पास्कल के अंदर बताएं। देखिए वन एटमॉस्फेरिक बराबर होता है 760 टॉर के, तो ये ऑप्शन सही ऑप्शन नहीं होगा। अगर वन एटमॉस्फेरिक की बात की जाएगी तो वन एटमॉस्फेरिक बराबर होता है 14.7 पीएसआई के, पाउंड्स पर स्क्वायर इंच के, लेकिन हमसे पूछे पास्कल में, अगेन ये ऑप्शन भी गलत होगा। और वन एटमॉस्फेरिक बराबर होता है 1.01 बार के, तो अभी फिलहाल ये वाला ऑप्शन भी गलत होगा। पास्कल में सिर्फ एक ही ऑप्शन ठीक होगा और वो ऑप्शन है 101325 पास्कल के। वन एटमॉस्फेरिक बराबर होता है 101325 पास्कल के। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू पे। इस एमसीक्यू के अंदर हमसे पूछा जा रहा है सेकंड एमसीक्यू में, सेकंड एमसीक्यू में हमसे ये पूछा जा रहा है कि if we one, अगर हमारे पास वॉल्यूम है, फर्स्ट वॉल्यूम है फाइव लीटर, वी वन है फाइव लीटर और पी वन है टू एटमॉस्फेरिक के बराबर, टी वन जो है वो two seventy three degree centigrade के बराबर है और टी टू बराबर है ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड के, और वी टू हमें मालूम करना है और पी टू हमें बताया हुआ है कि वन एटमॉस्फेरिक है। तो हमें पांच चीज़ें दी हुई हैं और एक चीज़ हमें फाइंड आउट करनी है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। वी टू हमें फाइंड आउट करना है कि फाइव लीटर होगा, टू पॉइंट फाइव लीटर होगा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव लीटर होगा या टेन लीटर होगा। आइए ज़रा चेक करते हैं। देखिए इसका सही तरीका क्या होगा। इसका सही तरीका ये होगा कि हमारे पास फॉर्मूला होता है P one V one upon T one बराबर होता है किस चीज़ के, P two V two upon T two के। लेकिन यहाँ पर आपको करना ये पड़ेगा कि टी वन को केल्विन के अंदर चेंज करना पड़ेगा और टी टू को भी केल्विन में चेंज करना पड़ेगा। तो हो जाएगा टू सेवेंटी थ्री डिग्री सेंटीग्रेड है, इसके अंदर टू सेवेंटी थ्री और ऐड करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा two seventy three plus two seventy three, तो ये हो जाएगा थ्री और थ्री सिक्स, सात और सात फोर्टीन होगा, और ये हो गया एक कैरी चला गया, चार और दो चार आठ और एक चार और दो और दो चार और एक पाँच, तो फाइव फोर्टी सिक्स, तो हो जाएगा फाइव फोर्टी सिक्स केल्विन। जबकि अगर हम टी टू की बात करें, इसके अंदर अगर हम plus two seventy three add कर देते हैं तो zero plus two seventy three, two seventy three kelvin के बराबर ही रहेगा। अब हम सारी वैल्यूज इसके अंदर पुट कर सकते हैं। पी वन की जगह पे क्या पुट कर देंगे, पी वन की जगह पे हम पुट करेंगे टू और वी वन की जगह पे हम पुट कर देंगे फाइव लीटर, टी वन की जगह पे हम पुट करेंगे five forty six equals to P two की जगह पे हम पुट कर देंगे वन एटमॉस्फेरिक, जबकि वी टू की जगह पे हम हम वी टू लिखेंगे क्योंकि वी टू तो फाइंड आउट करना है, टी टू की जगह पर हम लिख देंगे 273 केल्विन। अब ये बहुत आसान है, 273 मतलब 273 और 273 टू ज़ा 246, फिर ये 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास यहाँ पे बचेगा 5। वी टू फाइव वन से मल्टीप्लाई हो गया वी टू हो जाएगा और 5 यहाँ पर एज इट इज़ बच जाएगा। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा कि वी टू बराबर है 5 लीटर के। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा option A 5 litre. I hope you get the answer. आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू पे। एमसीक्यू नंबर 3 के अंदर हमसे क्या पूछा जा रहा है? एमसीक्यू नंबर 3 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है कि dash lies in UV ultraviolet region, इसमें से कौन सा अल्ट्रावायलेट रीजन के अंदर पाया जाता है? तो हमारे पास चार ऑप्शन है, Balmer series, Lyman series, Paschen series और या ऑल ऑफ द अबव। देखिए ये चार सीरीज होती हैं। सबसे पहली सीरीज होती है लाइमन सीरीज। जब ये एक्सपेरिमेंट किया था लाइमन ने, सबसे पहले ये एक्सपेरिमेंट किया था बाल्मर ने, और ये पूरा एक्सपेरिमेंट है कि जब हाइड्रोजन गैस को डिस्चार्ज ट्यूब के अंदर हीट किया गया था और उसके बाद उसको कूल डाउन किया गया था तो बहुत सारे कलर्स प्रोड्यूस हुए थे, स्पेक्ट्रम प्रोड्यूस हुआ था। लेकिन अभी टू द पॉइंट बात करते हैं, जब लाइमन ने ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था तो टेम्परेचर और वोल्टेज के डिफरेंस की वजह से उस पर उसके बाद जो सीरीज ऑब्टेन हुई थी वो थी अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस की या अल्ट्रावायलेट रीजन के अंदर। जब बाल्मर ने ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था तो बाल्मर ने ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था तो हमारे पास हाइड्रोजन गैस का जो स्पेक्ट्रम ऑब्टेन हुआ था वो था विजिबल स्पेक्ट्रम के अंदर। अगर हम बात करते हैं पैशन सीरीज की, जब पैशन ने ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था तो उसको ये मिला था इंफ्रा इंफ्रारेड रीजन के अंदर, जबकि ब्रैकेट और पी फंड ने जब ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था तो उनको भी इंफ्रारेड रीजन ही ऑब्टेन हुआ था, लेकिन उसका टेम्परेचर ज़्यादा था, या आप ये बोल सकते हैं इंफ्रा इंफ्रारेड रेडिएशंस उनको क्या नाम है उसका स्पेक्ट्रम उनको मिला था। तो यहाँ पर एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसके अंदर अल्ट्रावायलेट रीजन मौजूद है, वो है लाइमन सीरीज। तो इसका मतलब ये होगा कि हमारा इस एमसीक्यू के अंदर सही आंसर हो जाएगा option number C, option number B, Lyman series के dash lies in ultraviolet region Lyman series. I hope you get the answer. आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू पे। इस एमसीक्यू के अंदर हमसे पूछा जा रहा है मैक्सिमम, फोर्थ एमसीक्यू है हमारा ये, maximum number of electrons, maximum number of electrons जो कि प्रेजेंट होते हैं एक मेन एनर्जी लेवल के अंदर, वो किस तरह से फाइंड आउट किया जा सकता है। मेन एनर्जी लेवल से मुराद एक एनर्जी लेवल या शेल ही है, या जिसको हम ऑर्बिट भी बोल सकते हैं, कि मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एक एनर्जी लेवल के अंदर जो पाए जाते हैं उसको हम किस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं। हमारे पास फॉर्मूला है, पहला ऑप्शन हमारे पास टू एन स्क्वायर, फिर टू एन, फिर एन और फिर टू। तो इसको कैसे फाइंड आउट करेंगे, ये बहुत आसान सा तरीका है। देखें इसका सही आंसर होता है टू एन स्क्वायर। कैसे करते हैं टू एन स्क्वायर में, अगर हमारे पास एन की वैल्यू वन होगी तो ये हो जाएगा टू मल्टीप्लाई बाय वन का स्क्वायर, दैट इज वन का स्क्वायर वन, और वन को टू से मल्टीप्लाई किया तो टू, यानी कि टू इलेक्ट्रॉन मौजूद होते हैं फर्स्ट शेल के अंदर।
अगर हम बात करें टू मल्टीप्लाई बाय टू स्क्वायर की, तो ये क्या जाएगा टू का स्क्वायर फोर, फोर को टू से मल्टीप्लाई कर लिया तो ये हो जाएगा एट। एट इलेक्ट्रॉन मौजूद होता है हमारे पास सेकंड शेल के अंदर। अगर हम टू मल्टीप्लाई बाय थ्री का स्क्वायर कर लेते हैं तो ये हो जाएगा थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन को टू से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो एटीन, एटीन इलेक्ट्रॉन मौजूद होते हैं थर्ड शेल के अंदर। अगर हम बात करें टू मल्टीप्लाई बाय फोर का स्क्वायर तो फोर का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन को टू से मल्टीप्लाई कर लेते तो हो जाएगा थर्टी टू, थर्टी टू इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हो सकते हैं फोर्थ शेल के अंदर। बस एक बात ये याद रखनी चाहिए कि ये वाला formula n equals to two n square वाला जो फॉर्मूला है ये वैलिड कब तक है, ये वैलिड है फोर्थ शेल तक, valid till n equals to four. ये एन की वैल्यू फोर तक ये तो वैलिड रहता है, इसके बाद ये वैलिड नहीं रहता। हम यहाँ पर देखते हैं कि क्या हमारा सही आंसर होगा, तो हमारा सही आंसर है टू एन स्क्वायर, जो कि मैंने यहाँ पर अभी आपको करके दिखाया। तो ये ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा। I hope you get the answer. आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू पे। इस एमसीक्यू के अंदर हमसे पूछा जा रहा है फिफ्थ एमसीक्यू के अंदर द टू इलेक्ट्रॉन्स, दो इलेक्ट्रॉन्स जो कि सेम ऑर्बिटल के अंदर होंगे उनका स्पिन सेम होना चाहिए, सिमिलर होना चाहिए, ऑपोजिट होना चाहिए, पैरेलल होना चाहिए, परपेंडिकुलर होना चाहिए, ये सब चीज़ें पूछ रहे हैं हमसे। हमें पता है कि जब भी दो इलेक्ट्रॉन्स एक ऑर्बिटल के अंदर होंगे, लेट से एस ऑर्बिटल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन हैं, तो एक का स्पिन होगा एंटी क्लॉकवाइज और दूसरे का स्पिन होगा क्लॉकवाइज। जो दूसरा स्पिन होगा वो होगा क्लॉकवाइज। कभी भी दोनों की एस की वैल्यू सेम नहीं हो सकती, स्पिन क्वांटम नंबर की वैल्यू दोनों की कभी भी सेम नहीं हो सकती। लेट से पी एक्स ऑर्बिटल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन है तो एक एंटी क्लॉकवाइज होगा और एक क्लॉकवाइज होगा। ऊपर वाला एंटी क्लॉकवाइज की तरह से शो किया, नीचे वाला क्लॉकवाइज की तरह से। तो ये होता है इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन ऑपोजिट होती है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑपोजिट स्पिन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू पे। नेक्स्ट एमसीक्यू में एमसीक्यू नंबर सिक्स में हमसे क्या कहा जा रहा है, नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे कहा जा रहा है मास ऑफ इलेक्ट्रॉन इस, इलेक्ट्रॉन का मास कितना होता है, इलेक्ट्रॉन का मास हमें बताना है। देखिए इलेक्ट्रॉन का मास जो होता है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है हमारे पास nine point one exponential minus thirty one K G, यानी कि ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन की, तो चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है one point six seven exponential minus nineteen coulomb के बराबर। तो इसका मतलब जो ऑप्शन बी है वो चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन को शो कर रहा है। अगर ये थर्ड मास की बात करें तो थर्ड मास है मास ऑफ प्रोटॉन का, प्रोटॉन का मास होता है one point six seven two four exponential minus twenty seven K G, और ये जो प्रोटॉन है इसका प्रोटॉन का चार्ज भी होता है one point six seven exponential minus nineteen coulomb, लेकिन बस इसका चार्ज होता है पॉजिटिव और इसका चार्ज होता है नेगेटिव इलेक्ट्रॉन का। अगर हम बात करते हैं न्यूट्रॉन के मास की, तो न्यूट्रॉन का मास भी प्रोटॉन के मास के बराबर ही होता है one point six seven four eight exponential minus twenty seven K G, जबकि अगर चार्ज ऑफ न्यूट्रॉन की बात करेंगे तो न्यूट्रॉन का चार्ज होता है ज़ीरो। एक और बात और जहन में हमारी रहनी चाहिए, वो ये कि जो प्रोटॉन है, प्रोटॉन वो eighteen hundred thirty six times हैवियर होता है then electron, heavier then electron, ठीक है। तो अभी हमारा जो फिलहाल आंसर होगा वो उन्होंने मास ऑफ इलेक्ट्रॉन पूछा है, तो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन तो ये है 9.1 एक्सपोनेंशियल माइनस थर्टी वन के जी, तो ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा। I hope you get the answer. आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू पे। नेक्स्ट एमसीक्यू जो एमसीक्यू नंबर 7 है, इस एमसीक्यू नंबर 7 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है चेंज ऑफ इंथैल्पी, इंथैल्पी का जो चेंज है इसको डिनोट किस चीज़ से किया जाता है? तो इंथैल्पी का जो चेंज है वो डिनोट किया जाता है डेल्टा एच से। सबसे पहले ये बात समझ लेते हैं कि हम लोग इंथैल्पी, इंथैल्पी को एच से रिप्रेजेंट किया जाता है, इंथैल्पी को एच से रिप्रेजेंट किया जाता है, और ये जो ई लिखा हुआ है, ई से मुराद होता है इंटरनल एनर्जी, ई से मुराद है इंटरनल एनर्जी। लेकिन अगर चेंज ऑफ इंथैल्पी होगा तो चेंज ऑफ इंथैल्पी के लिए हम लोग डेल्टा भी यूज़ करेंगे, चेंज ऑफ इंथैल्पी के लिए हम लोग डेल्टा भी यूज़ करेंगे, तो डेल्टा एच हमारा राइट आंसर होगा, यानी कि option C is the right answer. आइए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट एमसीक्यू पे। नेक्स्ट एमसीक्यू जो हमारा एमसीक्यू नंबर 8 है, इस एमसीक्यू नंबर 8 के अंदर हमसे पूछा जा रहा है कि rate constant for gaseous reaction, for gaseous reaction जो रेट कांस्टेंट होता है वो किस चीज़ से डिनोट किया जाता है। तो आइए ज़रा जानते हैं। सबसे पहले अगर मैं गैसियस रिएक्शन की बात करूंगा तो जो गैसेस होती हैं उनका प्रेशर काफ़ी कंसीडरेबल होता है, उनका प्रेशर होता है कंसीडरेबल, उनकी कॉन्सेंट्रेशन या उनकी अमाउंट कंसीडरेबल नहीं होती, इसीलिए उनका जो कांस्टेंट होता है उस कांस्टेंट के अंदर भी वो प्रेशर के हिसाब से नापते हैं, यानी कि प्रेशर की कॉन्सेंट्रेशन के हिसाब से, प्रेशर की अमाउंट के हिसाब से, अ, उसका कांस्टेंट निकाला जाता है। तो जो रेट कांस्टेंट होगा फॉर गैसियस रिएक्शन वो रिप्रेजेंट किया जाएगा केपी से। बात कर लेना दूसरों की, केसी से मुराद होता है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, लेकिन ये होता है सॉलिड्स के लिए और लिक्विड्स के लिए, गैसेस के लिए केपी यूज किया जाता है। अगर हम एसपी की बात करेंगे तो एसपी से मुराद है सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट, सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट, और के से मुराद होता है स्पेसिफिक रेट कांस्टेंट, के से मुराद होता है स्पेसिफिक रेट कांस्टेंट। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू पे। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे कहा जा रहा है कि ऑक्सीडेशन स्टेट, नाइन्थ एमसीक्यू है ये हमारा, ऑक्सीडेशन स्टेट हमें ऑक्सीजन की बतानी है पर ऑक्साइड्स के अंदर क्या होगी। सबसे पहले हमारे पास ऑप्शन है माइनस टू, फिर सेकंड ऑप्शन है minus one, minus one upon two और माइनस वन अपॉन फोर। हम समझ लेते हैं कि हमारे पास ऑक्साइड्स चार टाइप्स के होते हैं नॉर्मली। एक होते हैं नॉर्मल ऑक्साइड्स, नॉर्मल ऑक्साइड्स, फिर दूसरे होते हैं, अ, पर ऑक्साइड्स, और ये न्यूट्रल ऑक्साइड्स की एग्जांपल्स है एक्चुअली। फिर एक होते हैं सुपर ऑक्साइड्स और एक होते हैं सब ऑक्साइड्स।
नॉर्मल ऑक्साइड्स के अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट होती है माइनस टू, पर ऑक्साइड्स के अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट होती है minus one, minus one. Super oxides के अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट होती है माइनस वन अपॉन टू और सब ऑक्साइड्स के अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट होती है माइनस वन अपॉन फोर। यहाँ पर हमसे पूछा गया है पर ऑक्साइड्स के बारे में, तो पर ऑक्साइड्स की जो ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगी वो हो जाएगी माइनस वन। आइए बढ़ते हैं, ऑप्शन भी हमारा राइट आंसर होगा। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू पे। नेक्स्ट एमसीक्यू हमारा टेंथ एमसीक्यू है और ये हमारा लास्ट एमसीक्यू होगा इस वीडियो का। हम चाहते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे ज़रूर मिलेंगे और नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम इलेवेंथ टू ट्वेंटी एमसीक्यू यानी कि हर वीडियो के अंदर दस दस एमसीक्यू डिस्कस करेंगे और इस तरह से हम अपने लेक्चर को ख़त्म करेंगे। टेंथ एमसीक्यू में पूछा जा रहा है कि रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज होता है एज द रिएक्शन प्रोसीड्स या डिक्रीज होता है एज द रिएक्शन प्रोसीड्स या सेम रहता है एज द रिएक्शन प्रोसीड्स या इंक्रीज भी हो सकता है और डिक्रीज भी हो सकता है एज द रिएक्शन प्रोसीड्स। तो बात यह है कि यहाँ पर काम करेगा रेट लॉ, और रेट लॉ क्या कहता है? रेट लॉ कहता है कि rate of reaction, rate of reaction directly proportional होता है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स के। देखिए जब रिएक्शन प्रोसीड होता है तो रिएक्टेंट्स कम होते चले जाते हैं, रिएक्टेंट्स कम होते चले जाएंगे तो रेट ऑफ रिएक्शन भी कम होता चले जाएगा। यानी इसका सही आंसर होगा कि रेट ऑफ रिएक्शन डिक्रीज होता है, rate of reaction decreases as the reaction proceeds. जैसे जैसे रिएक्शन प्रोसीड होगा तो रिएक्टेंट की क्वांटिटी कम होती चली जाएगी, रिएक्टेंट की क्वांटिटी कम होती चली जाएगी तो नंबर ऑफ इफेक्टिव कोलिजन्स कम हो जाएंगी, जिससे रिएक्शन की स्पीड कम हो जाएगी। तो I hope you get the answer. अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नीचे कमेंट में लाजमी तौर पे बताइए और आप क्या देखना चाहते हैं वो भी हमें सजेस्ट कीजिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। ओके, अल्लाह हाफिज़।
उम्मीद है कि ये MCQs आपके लिए मददगार साबित हुए होंगे। अगर आप यहाँ तक आ ही चुके हैं तो इसका मतलब यह है कि आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा होगा। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ-साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए। वीडियो को लाइक करना मत भूलना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।